हेलो जोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको said class के वारे में पताने जा रहा हूँ csav.tet में तो चलिए सबसे प्राइड यहाँ पे एक class के रेट करते है और public उसके अब इसका नाम दे रहे है class test इसका नाम देते है test1 इसके बाद यहाँ पे एक पिसके अंदर एक को और public integer variable और z को value initialize करें 12 उसके बाद यहाँ पे अब क्या कर रहे है एक और class के रेट कर रहे है class test2 और यह सारा test1 का वो property वोい inherent करेगा ठीक है उसके अब यहाँ पे perfect int x देरें इसका इसका एक नाम पे बाद इनिसलाइजने ही कर रहे है और यहाँ पे पे पिक int y इसका इसका यहाँ इसका नाम इनिसलाइजने कर रहे है तर यहाँ पेक को और class रहे है, class test3, test3 जो है, वो test3 का जो भी है, प्रोपर्टी वो इनहेर्ट करेगा, अब देखिए यहां पर execute करें, देखिए कोई यहां पर error नहीं है, लेकिन अगर हम जैसे इस class को हम seed class बनाते हैं, ठीक है, यहां पर seed keyword मैंने use कर दिया, ठीक है, अब इसको execute करेंगे, तो देखिए यहां पर error सोग कर रहा है, यहां पर cannot derive from a seed class, तो seed class है test2, test2 को आप derive नहीं कर सकते हैं, इस तरह का problem है यहां पर, यहां पर error सोग कर रहा है, यह test3, इसको test2 को जो ही प्रोपर्टी है वो इनहेर्ट नहीं करेगा, अगर आप seed keyword यहां पर use कर class है, तो यह error है इस तरह का, यहां पर seed keyword यहां पर class में use हो गया test को, और कोई भी चीज, कोई भी other class उसको in height नहीं करेगा, यहां पर मैंने test3 in height, try कर रहा था in height, test2 को, तो test2 क्या है, seed class है, इस तरह का condition, seed keyword यह देदेगे, तो यह in height नहीं कर पाए, तो यह seed class, seed class देने के बाद, वो यह भी class, seed class को in height नहीं कर पाए, अब तो तीन point और देख रहे तो यहां पर, जैसे अगर हम यहां यहां पर class को private दे रहते हैं, ठीक है, private दे दिये, अब execute कर रहे हैं, ठीक है, public कर दिये थे तो ठीक है, लेकिन अब private यहां पर दे दिये, इस पालम आड़ा यहां पर, elements तो define namespace, namespace cannot be explicitly declared private protected, protected internal, तो यहां पर public दे सकते हैं, protected, यहां पर इस तरह का यह चीज नहीं दे सकते हैं अगर, or in height करना है तो, और यहां हटा रहते हैं, ठीक है, error कतम हो गया, यहां कुछ भी यहां नहीं दे गया है, इसका मतलब यहां पर, by default यहां पर, public है, तो seed class, किसी भी, और class को in height कर सकता है, रेकिन, और, कोई भी class, seed class को in height नहीं कर सकता है, तो इस तरह का है, तो यहां यहां पर, object को call करते हैं, और object create करते हैं, और seed class का नहीं किया है, test, तो यहां पर, test equal to tq, near test, देगे, यहां पर, अगर हम t2 देते हैं, dot देते हैं, यहां पर x, y, z, तो आगे हैं हम पर, x, x का वहले मैंने initialize कर दिया, यहां पर, बदर से, z, dot, y का value मैंने, यहां पर दे दिया, x से, प्रीग है, और z का value, अरीड ही मैंने initialize कर दिया, तो अब console.rightline लिखते हैं, तो यहां पर, c2.z, तो z, cross test1 के अंदर है, लेकिन यह inheight कर रहा है test2, test1 के सारे property को, को, तो यह display करेगा, यहां पर, कोई रण नहीं आएगा, चले दिखा दे, यहां पर बारा display होगा, बार display होगा, object मेंने create किया, test2 class का, और test2 का object t2, और z को, z variable को call करके, इसके value को print कर रहा है, तुसके यहां पर उसी तरह से console.write रहा है, और यहां पर देट्ल.x का value रहा सकते है, console.write रहा है, data.y का value रहा है, print कर रहा सकते है, अगर हम यहां पर include कर दे, इस जगा private, यहां पर private और डाल देते है, और हम इसको execute कर रहे है, यहां पर error सो कर रहा है, यहां पर inaccessible due to its protection level, तो यहां पर मैंने private कर दिया है, इसलिए इसको access नहीं कर पाई रहा है, तो street class में कोई भी चीज़ को private देते हैं, तो पर वहां फिर inaccessible हो जाए, तो final point to street class को यही है, कि street class अगर कोई भी class में include कर जेते हैं, तो street class कोई भी class in height नहीं कर सकता है, और street class किसी भी class को in height कर सकता है, इस तरह का है, जैसे test2 है, जोगी street class है, वो in height किya test1, और जैसे मैंने अगर यहां पे test3, column, test2, तो अगर test3, test2 को in height करेगा, तो वहां पे error कर रहा है, तो यह street keyword की बारे में street class के बारे में, और यहां पे भी आप कोई भी जैसे यहां पे गरम private देते हैं, private नहीं दे सकते हैं, street class में, वही error सो करेगा, name is press cannot, इस तरह का, तो यह important find है street keyword के और में, street class तो कोई भी class को in height कर सकता है बड़, और कोई भी class street class को in height कर सकता है, तो मैं ऐसा करता हूं कि यह विडियो आपको समझ में आगे हो क्या, कि यूज करते हैं street class को, तो आज के विडियों में इतना ही मिलते हैं, निए विडियों दिटापक के साथ, thank you.